गॉल्फ ग्राउंड में पोसन सकी की बैठक आहूद की गई है जिसमें काफी संख्या में पोसन सकी इस बैठक में भाग लिए पोसन सकी के प्रदेश अध्यक चंजनी कुमारी ने मीडिया को बताया कि धनबाद में जिला कमिटी की ओर से जिला अस्तरिय बैठक रखा गया है जिसमें पूरे धनबाद में पोसन सकी का चेत्र बड़ा होने के वज़ा से दस प्रखंड को दो जोन में बाटा गया है पहला धनबाद बहुत बड़ा होने के वज़ा से दो जोन में बाटा गया है लेकिन पूरे धनबाद जिले में सभी पोषन सकी एक है और एक मत से ही काम किया जाएगा सभी पोसन सकी मिलकर सरकार से गुहार लगाने के उदेश से बैठक रखा गया है कि सभी को अस्थाई नौकरी जल्द सुनिशित करे इससे बीछ में हमारी जिला मेरा खेंशा रहा है जो कि आगे हम लोग इसी के दुन दकारन है् पोसन सकी जो एकी कि लिस बीछ honk फ्रांता के जा शुनिशित करें हमारी सरकार हमारी मांगें क्यों नहीं सुन पा रही है उनको हमों चाहते हैं कि जिस तरह से हमोगों को पेिमेंट की इसु किये approach हमारा रोजगार दे कि झाते हैं सरकार से हम laure oh अज ऊतु करते हैं ुमिध करते हैं कि हमारा रोजगार ना यह था कि हमारा जारकन राज एक अत्रित पोशन सकी संग जो अभी हम लोग सब इधर उदर जितनी भी थी सब एक साथ हैं और यहां पे जिला गठन किया गया है जिसमें दो जोन में बाटा गया एक कुर्वी और एक पश्मी की हमारी जिला द्याच दिंपल चौबे और करेंगे और उसके बाद अगर मांगे नहीं पूरा होता है तो फिर हम लोग आंदूलन पर उत्रेंगे हां हम लोग का नियोजन हम लोग का बखाया मंदे मिल गया है है इस इस फ़ाम लोग की नौकरी वापस कर दे हमारे हमन सरकार सब को खुसिया दे रही है हम लोग को भी मेरना मैं जनी कुमारी पर देस इस